हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कार्तिक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Bhartiya Law. तो जब भी हम बात इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस की करते हैं तो सबसे पहला जो हमारे दिमाग में सेक्शन आता है वो है सेक्शन 65 बी। तो section 65 B admissibility of the electronic evidences की बात करते हैं। तो उनको एडमिसिबल करने के लिए आपको जो है उनको पेपर पर प्रिंट करते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में देते हैं, सीडी के या मैग्नेटिक डिस्क के फॉर्म में उसको देते हैं अगर आप कोर्ट में, तो आपको साथ में एक सेक्शन 65 बी सबसेक्शन 4 का सर्टिफिकेट भी लगाना पड़ता है, जो एक आपका सेल्फ अंडरटेकिंग होती है कि that these have been generated from my computer and I use that particular device और particular computer regularly during the course of the day और कोर्स ऑफ द बिजनेस. तो एक ही अंडरटेकिंग होती है जो आपको साथ में देनी पड़ती है, जिसको हम सेक्शन 65 बी का सर्टिफिकेट भी कहते हैं। अगर आपने ये सर्टिफिकेट नहीं दिया तो आपका इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस एडमिसिबल नहीं होता कोर्ट के अंदर। तो ये तो स्टैच्यूटरी प्रोविजंस हो गए, पर क्या ये डिफेक्ट curable है? तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की एक judgement थी अपनी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि आप इस डिफेक्ट को क्योर कर सकते हैं अगर आपका सेक्शन 65 बी का आपने सर्टिफिकेट नहीं दिया और या किसी वजह से रह गया और आप उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट पे रिलाई कर रहे हैं। अगर आप रिलाई नहीं कर रहे तो आपको जो है सिक्सटी फाइव बी का सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप उस डॉक्यूमेंट को रिलाई ही नहीं कर रहे। पर अगर आप उसको ट्रायल में रिलाई कर रहे हो तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी उस डिफेक्ट को क्योर करने के लिए। तो एक ये छोटा सा वीडियो था, मैं उस judgement का लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से उस judgement को पढ़ भी सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कोई भी आपके डाउट्स हो, कोई भी सजेशंस हो तो प्लीज़ इस यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर दीजिए। Thank you.